जब भी हम केक के बारे में बात करते हैं तो हमें यही लगता है कि एग वाला केक ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बनता है, लेकिन बिना एग के भी केक को सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बनाया जा सकता है, वो भी घर पर। तो आप इसकी स्पॉन्जनेस देख सकते हैं और इसकी सॉफ्टनेस भी देख सकते हैं। और बहुत ही इजी Recipe है। इस केक में ना तो मैंने अंडा यूज़ किया है, ना ही मैंने दही यूज़ किया है, फिर भी ये बहुत ही tasty soft and spongy cake बनता है। इसी के साथ Monikazz Kitchen में आपका स्वागत है। इजी recipes देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए केक बनाने से पहले हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम मोल्ड को ग्रीज कर लेंगे। तो मैं इस केक को माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर बनाने वाली हूँ। तो मैंने एल्यूमिनियम का बर्तन लिया है, तो इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे ग्रीज कर लेंगे। तो केक का बैटर बनाने से पहले हमें मोल्ड तैयार कर लेना चाहिए और साथ ही माइक्रोवेव को भी प्री हीट कर लेना चाहिए। तो इसमें मैंने बटर पेपर लगा दिया है और इसके ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। तो इस तरीके से केक को डीमोल्ड करना बहुत ही आसान हो जाता है। तो चलिए मोल्ड को मैंने तैयार कर लिया है। अब हम माइक्रोवेव को भी प्री हीट कर लेते हैं। तो माइक्रोवेव को प्री हीट करने के लिए इसके अंदर लो रैक रखेंगे और फिर कन्वेक्शन मोड का बटन प्रेस करेंगे और स्टार्ट बटन को प्रेस कर देंगे। जिस तरह से अगर हमें रोटी बनानी होती है तो हम पहले तवे को गर्म करते हैं, उसी तरह से केक बनाने से पहले अवन को प्री हीट करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए केक का बैटर बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बोल लेंगे और उसके ऊपर छलनी रखेंगे और एक कप मैदा डाल लेंगे, वन फोर्थ कप पिसी हुई चीनी डालेंगे, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून इसमें बेकिंग सोडा का डालेंगे और फिर इन सबको हम छलनी में से छान लेंगे। तो इस तरह से सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम एक साथ छान लेंगे। अब इसमें हाफ कप कंडेंस मिल्क यानी मिल्क मेड डालेंगे, वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे और हाफ कप दूध का डालेंगे और हाफ टी स्पून वनीला एसेंस का डालेंगे। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो अब एक विस्कर से हम स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो लीजिए बैटर बनकर तैयार है। तो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी केक के बैटर की होनी चाहिए। तो अब इस बैटर को हम मोल्ड में डालेंगे।
और हल्का सा टैप करेंगे। अब केक मोल्ड को हम प्री हीट किए हुए अवन में रखेंगे और फिर कन्वेक्शन मोड पर 180 डिग्री पर 35 मिनट का टाइम सेट करेंगे और स्टार्ट कर देंगे। तो मेरे अवन में 35 मिनट में केक बेक हो जाता है। तो किसी किसी अवन में दो से तीन मिनट ज़्यादा या कम भी लग सकते हैं। तो आप एक बार 30 मिनट का टाइम लगा सकते हैं और केक को चेक करके फिर अगर ज़रूरत हो तो दो तीन मिनट और टाइम बढ़ा सकते हैं। तो अभी 35 मिनट हो चुके हैं। तो अभी माइक्रोवेव अवन को स्टॉप करेंगे और केक को बाहर निकाल लेंगे। और एक टूथपिक लेकर हम केक को चेक करेंगे। तो टूथपिक को केक के सेंटर में डालकर देख लें। तो ये अभी बिल्कुल क्लीन निकली है, तो केक बनकर रेडी है। तो अभी इसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो केक को ठंडा करने के बाद हम नाइफ से इस तरह से केक को साइड से छुड़ा लेंगे और फिर केक को डीमोल्ड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि केक कितनी आसानी से डीमोल्ड हो गया है और कितना अच्छा केक बनकर तैयार हुआ है। आप इसका कलर भी देख सकते हैं और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो अभी केक को काट कर देखेंगे कि ये कितना स्पॉन्जी बना है। तो आप देख सकते हैं कि ये केक बहुत ही स्पॉन्जी बना है, बहुत ही सॉफ्ट है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप इस Recipe को ट्राई ज़रूर करें। अगर आपको ये Recipe अच्छी लगी हो तो इस Video को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इजी और टेस्टी recipes देखने के लिए Monikazz Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my video. मिलती हूँ एक और नई Recipe के साथ, तब तक के लिए देखते रहें Monikazz Kitchen.